नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस में निकली हुई जीडीएस की भर्ती के बारे में। आप सभी को पता है कि जीडीएस की जो भर्ती निकली हुई है 2022 में, ये पोस्ट ऑफिस में सबसे बड़ी भर्ती है दोस्तों, क्योंकि अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पदों पर ये भर्ती होने वाली है और ये बहुत बड़ी भर्ती है। इसमें ज़्यादा क्वालिफिकेशन की आवश्यकता नहीं है, तो इसके लिए हर भाई हर बहन फॉर्म भर सकता है। ऑल ओवर इंडिया में किसी भी जगह आप रहते हो इसका फॉर्म apply कर सकते हैं, क्योंकि इंडिया के लगभग सभी राज्यों में ये भर्ती निकली हुई है पोस्ट ऑफिस की। तो याद रखिएगा दोस्तों, India post circle GDS online form 2022। और एक बात इसमें याद रख लेना, मैं आपको बता दूं, कुछ लोग बोल रहे हैं यार जीडीएस क्या होता है। जीडीएस दोस्तों ग्रामीण डाक सेवक होता है। जो लोग ग्रामीण एरिया होते हैं, रूरल एरिया होते हैं, जो गांव वगैरह होते हैं, उसमें आपकी जो डाक बांटते हैं, जैसे कहीं से आपका कोई गवर्नमेंट से आधार कार्ड आया मान लिया, आधार कार्ड को कौन देगा आपको? डाकिया देगा, जो हम पोस्टमैन बोलते हैं, तो उसी ग्रामीण डाक सेवक हम उसको बोलते हैं। तो दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग इसमें फॉर्म जरूर भर देना। इसकी जो पोस्ट डेट हुई थी 2 मई 2022 को हुई थी और अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पदों पर ये भर्ती की जानी है। इसके लिए मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले आपको फीस के बारे में बात करें तो फीस इसमें ज़्यादा नहीं लगनी है दोस्तों। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए सिर्फ सौ रुपये लगनी है। इसके अलावा एससी और एसटी के लिए कोई फीस नहीं लगनी है, जीरो जीरो है। इसके अलावा पेमेंट मोड जो बात करें हम, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग से आप इस फीस को पे कर सकते हैं। दोस्तों यदि हम फॉर्म की बात करें कि लास्ट डेट इसे कब होगी, तो लास्ट डेट आपके पास है दोस्तों 5 जून 2022 तक ये लास्ट डेट रहेगी। 5 जून तक आप फॉर्म भर सकते हैं, इसलिए कोई भी भाई बहन को छूटना नहीं चाहिए, सभी लोगों को फॉर्म भरना है दोस्तों। इसमें कोई एग्जाम नहीं होना है, ये सिर्फ मेरिट बेस पर होना है, तो आप जरूर फॉर्म भरें। और एज रिलैक्सेशन की बात करें, एज आपकी कितनी होनी चाहिए, तो मिनिमम एज आपकी 18 वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम आपकी 40 वर्ष होनी चाहिए, यानी आपको 18 से 40 वर्ष के बीच में होना चाहिए, तो आप अपने गाँव में भी नौकरी कर सकते हैं पोस्ट ऑफिस में। आगे यदि हम बात करें एज रिलैक्सेशन की दोस्तों, तो S C, S T, O B C या फिजिकल हैंडीकैप्ड, ईडब्ल्यूएस, इन सभी के लिए एज पर रूल्स मिलेगी और ज़रूर मिलेगी। आगे यदि हम बात करें कि कौन से प्रदेश में कितनी भर्तियां हैं दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण बता दूं, मध्य प्रदेश में है और आपके छत्तीसगढ़, राजस्थान, बिहार, आंध्र प्रदेश सभी जगह है। मैं सभी जगह की आपको लिस्ट बता देता हूं कि कौन से एरिया में कितनी पोस्ट हैं, तो आप फॉर्म भर सकते हैं। आंध्र प्रदेश की बात करें तो दोस्तों आंध्र प्रदेश में 1716 हैं। आसाम में बात करेंगे तो 1413 हैं, बिहार में 990 हैं, छत्तीसगढ़ में बारह सौ तिरपन हैं, दिल्ली में 60 हैं, गुजरात में 1901 है, हरियाणा में 921 पद हैं। हिमाचल प्रदेश में आप देख रहे हैं, हिमाचल प्रदेश में 1007 हैं, जम्मू एंड कश्मीर में दो सौ पैंसठ हैं, झारखंड में 610 हैं, कर्नाटका में 2410 हैं, केरला में 2203 हैं, मध्य प्रदेश में चार हजार चौहत्तर सबसे ज़्यादा यदि पद हैं दोस्तों तो मध्य प्रदेश में है।
महाराष्ट्र में तीन हज़ार छब्बीस हैं, नॉर्थ ईस्टर्न में पाँच सौ इक्यावन हैं, उड़ीसा में तीन हज़ार छियासठ हैं। और इसके अलावा आगे भी अपन देख लेते हैं, ये देखो पंजाब में नौ सौ उनहत्तर हैं, देख रहे हैं आप लोग। राजस्थान में दो हज़ार तीन सौ नब्बे हैं, तमिलनाडु में चार हज़ार तीन सौ दस हैं, तेलंगाना में बारह सौ छब्बीस हैं, उत्तर प्रदेश में पच्चीस सौ उन्नीस हैं, उत्तराखंड में तीन सौ तिरपन हैं, वेस्ट बंगाल में दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ हैं। दोस्तों आप जिस भी राज्य में फॉर्म डालना चाहते हैं, आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं, आप उसमें फॉर्म डाल सकते हैं। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण दोस्तों, घर बैठे आप नौकरी कर सकते हैं। मैं बता दूं, आपके ग्रामीण एरिया में आप जिस गांव में रहते हैं उसी गांव के आसपास आपको नौकरी मिल जाएगी, बाहर जाने की आपको जरूरत है नहीं। क्वालिफिकेशन सिर्फ सिर्फ इसमें दसवीं पास लगनी है दोस्तों, टेंथ पास क्वालिफिकेशन है, तो आप इसको भर सकते हैं। और दोस्तों आपको मन में कोई भी सवाल हो, कोई भी डाउट हो तो मुझे बताइएगा, मैं जरूर इससे संबंधित आपको बता दूंगा। फॉर्म apply करना है तो ये जो लिंक दी गई है apply online, इस पे आप क्लिक करोगे तो आप फॉर्म को apply भर सक, कर सकते हो। नोटिफिकेशंस पढ़ना है तो इस पे क्लिक करोगे तो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है तो आप इस पर क्लिक करोगे, ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। तो दोस्तों ये सारी जानकारी लगभग लगभग मैंने आपको बता दी। अब आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट होता है तो एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब दे सकूं। तो दोस्तों नमस्कार, और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इन्फॉर्मेशन उन दोस्तों को जरूर देना जिनको नौकरी की जरूरत है, जिनके पास क्वालिफिकेशन ज़्यादा नहीं है और वो दसवीं पास से नौकरी करना चाहते हैं, तो उनके लिए सुनहरा मौका है दोस्तों, इससे बेहतर मौका कहीं मिल नहीं सकता है।